नमस्कार, NEERJA'S KITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी नवरात्रि चल रही है तो चलिए कुछ व्रत का सामान बना लेते हैं। आज हम बनाएंगे सिंघाड़े की बर्फी। तो हमें इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं आप देख लीजिए। सबसे पहले हम तीन इक्वल साइज के बाउल लेंगे। तीन कटोरी ले लीजिए आप एक बराबर साइज की, और एक में ले लीजिए सिंघाड़े का आटा, एक में उतनी ही शक्कर ले लीजिए और एक बाउल में हम ले लेंगे उतना ही पानी। अगर आप मीठा कम खाते हैं तो आप शक्कर को आधा भी कर सकते हैं, अपने स्वाद के अनुसार आप शक्कर डालिए। सबसे पहले हम एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएंगे और उसमें कम से कम दो टेबल स्पून शुद्ध घी डालेंगे। इसमें कम ही घी लगता है, ज़्यादा नहीं डालिए, आप बहुत थोड़ा सा ही डालिए, एक या दो टेबल स्पून डालिए। और अब इसमें आप सिंघाड़े का आटा डाल दीजिए। इसे मध्यम आंच में हमें भूंजना है, तेज आंच पे इसको हमें नहीं भूंजना है, मध्यम आंच में भूंजना है ताकि ये नीचे से जले ना और एक सा बिल्कुल अच्छा ब्राउन हो जाए। ये हमारा आटा एक सा ब्राउन हो गया है। जैसे ही आप ब्राउन हो जाए आटा, आप गैस बंद कर लीजिए। गैस बंद करके थोड़ी देर आप उसको इस तरह से चलाइए ताकि हल्का सा उसमें ठंडापन आ जाए। अब इसके बाद हम इसमें शक्कर डाल देंगे। कई बार गैस पर ही कई लोग बना लेते हैं इसको, पर अक्सर उसमें गुठली बन जाती, इसलिए मैं ऐसा ही करती हूँ कि पहले हम गैस बंद करके सारी चीजें नीचे इसमें मिक्स कर लेते हैं। पहले हमने शक्कर मिलाई, अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी डाल के भी इसको अच्छे से आप मिला लीजिए। आप श्योर हो जाएं कि अच्छे से इसमें पानी मिक्स हो जाए और सारा जो गुठली या जो भी दाने दिख रहे हैं वो सारे आप चला चला के दबा के इसको खत्म कर लीजिए, तो ये अच्छे से मिक्सअप हो जाएगा। जब ये अच्छे से पूरी तरह से मिक्सअप हो जाए उसके बाद ही आप गैस को ऑन करेंगे। अभी दाने जो भी दिख रहे हैं उनको आप इस चम-, चम्मच से या जो भी आप जिससे चला रहे करछी वगैरह से दबा के उसको खत्म कर लें। अब हम गैस ऑन कर देंगे और इसको पकाएंगे। अब पकाने में हमारे कोई भी लम्स या गांठ नहीं बनेगी और बहुत अच्छा कांची का मसाला बन के तैयार होएगा। हम लोग इसको कांची बोलते हैं, बहुत लोग सिंघाड़े की बर्फी या कोई लपसी या कोई कुछ बोलता, हम लोग के यहाँ पे सिंघाड़े की कांची बोली जाती है इसको। ये देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। ये बिल्कुल बीच में एकदम सिमटने लगे तब आप इसको गैस को बंद कर दीजिए और एक प्लेट ले लीजिए या कुछ भी ले लीजिए बर्तन, उसके ऊपर इसको जमा दीजिए। इसको ग्रीस करना भी जरूरी नहीं रहता है। नीचे जो प्लेट आपने ली है आप ग्रीस ना भी करेंगे तो ये चिपकेगा नहीं, बहुत अच्छी कांची बनके तैयार हो जाएगी।
अच्छे से इसको फैला लीजिए, एक सार कर लीजिए अच्छे से। बहुत गरम गरम है तो मैं चम्मच से ही कर रही हूँ। अगर आप पानी को ठंडे पानी में हाथ डाल के उससे आप इसको समतल करना चाहते तो आप वैसे भी कर सकते हैं। बस अब इसको हम 10-15 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। 15-20 मिनट में ये आराम से जम जाएगी। ये देखिए हमारी सिंघाड़े की बर्फी जम के तैयार हो गई है। अब हम इसमें कट लगा देंगे। आपको जैसे कट लगाना हो अपने हिसाब से आप कट लगा सकते हैं इसमें। आपको काजू कतरी जैसा वैसा कट लगाना तो आप वैसा लगा दीजिए, या फिर जैसे मैंने स्क्वायर शेप में लगाया है आप इस तरह से भी लगा सकते हैं। ये देखिए हमारी कांची बन के तैयार हो गई है। सिंघाड़े की बर्फी है, कांची है, जो भी बोलिए। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और व्रत में जरूर इसको बनाइए और खाइए। और जो भी आपको कमेंट करना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you, bye.